मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागता है आद मैं आपको सूजी का ढोकला बनाना सिखाऊंगी मेरा वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए सेयर कीजिए सबसे पहले ढोकला बनाने के लिए 500 ग्राम सूजी लेंगे और 500 ग्राम छाच लेंगे सूजी को पहले बरतन में पल्टेंगे उसके बाद छाच उसमें दीरे दीरे करके डालेंगे और दीरे दीरे करके मिलाएंगे उसमें गाठ नहीं होनी चाहिए तब तक मिलाते रहेंगे अगर आप चाहें तो चार्ज की जगर दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसको अच्छे से मिलाते रहें गाठ बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए अगर चार्ज कम पढ़ जाती है तो पानी का बेस्तमाल थोड़ा कर सकते हैं थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेगा बहुत ज्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए बहुत थिकनिस भी नहीं होनी चाहिए मीडियम होना चाहिए अभी देखिए थिकने से है इसमें तो हम थोड़ा सा पानी इसमें एड़ करेंगे अब स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे और मीठे सोड़े का भी इस्तमाल करेंगे अब घूल को हम 15 मिनिट के लिए रिष्ट करने के लिए रख देंगे उसके बाद जिस बरतन में हमें पकाना है उस बरतन को ऑईलिंग कर लेंगे अच्छे से चारो तरफ बढ़ियां से ओलिंग कर लेंगे अई देखिए ऐसे ब्रश लेके चारो तरफ अच्छे से इसको लगा दीजिए और यह तो निकालते समय दिक्कत होती है इसके बाद हमने बरतन में पानी डालके स्टैंड लगा दिया है इस स्टैंड के ऊपर ही डोकले का बरतन रखेंगे पानी में से जब भाप निकलना शुरू होता है उस समय रख दिया जाता है अब हमारा ढूकले का बेश तयार हो गया है इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा एड़ कर दिया है रेस्ट करने के बाद थीखनेस थोड़ी आ गई है तो थोड़ा सा पानी और एड़ करके इसमें अच्छे से मिला लिया जिस बरतन बरतन में इसको डाल रहे हैं बरतन आधा ही होना चाहिए भरा पूरा नहीं भरना है जिस बरतन में ओयल लगाया थी उसी में ही पलट रहे हैं आधा ही होना चाहिए अब इसको देखे, पानी गरम हो चुका है, भाप निकल रहा है, स्टैंड के उपर इसको रख देंगे, और इसको ढख देंगे उपर से, अच्छी तरह से, कहीं से भी एर ना निकले इसका, और इसको धीमी आज पर पकाएंगे, बीच से पचीस मिनट का घड़ी देख करके आप पीजे, और बीच में इसको खोल के एक बार, कुछी पैनी चीज से, जैसे चाको से, उसमें लगा कर देखेंगे, कि कितना पका है, उसे पता चल जाएगा आपको, आपने खोल के इसको बीच में देखा, अभी कम पका है, थोड़ा समय और लेगा, अब आप उसको चक करके देख सकते हैं, पूरी तरह से अल्डोकला बन के तयार हो गया है, अब इसको आज से नीचे उतारेंगे, थोड़ी देर के लिए रख देंगे, जब यह ठंडा हो जाएगा, फिर उसके बाद बाहर निकालेंगे, उसे चाकू से चारो तरफ से घुमा दीचेगा चाकू, और उसको बरतन में पलट दीचेगा, पीछे से थोड़ा सा थप थप करेगा, तो अंदर का छोड़ देगा, और बड़ी असानी से वो बाहर निकल जाएगा, उसको चोटे-चोटे टुक्रों में काट लीजिएगा, अब हम इसको तड़का देने की तयारी कर रहे हैं, कडाही में तेल डाला है, तेल अच्छी से गरम हो जाए, तब उसमें राई डाल दिया, राई डालने के बाद हरी मिर्च डालेंगे, इसके बाद कडी पत्ता डालेंगे, यह हो गया है, इसमें अब हम अपने मसालों को आड़ करेंगे, इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, मिर्च पाउडर थोड़ा सा डाला है, और आमचूर पाउडर, आमचूर पाउडर बहुत जरूरी है, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल दिया है और हल्दी पाउडर तो जरूर डालिएगा उसी से कलर आएगा टेस्ट भी अच्छा आता है इस सारी चीजे डाल दिया अब इसको अच्छे से मिला देंगे अब इस सारे मसाले होगे अच्छे से मिला करके अब इसमें ढूपले को पलट देंगे अब मसाला हमारा तयार हो चुका है मिर्ची कड़ी कत्ता सब कुछ बग गया अब ढूपले इसमें डाल देंगे डालने के बाद इसको अच्छी से मिक्स कर देंगे सारे मसालों को बढ़ियाँ से अब ये देखे Chicago बन के तयार है और सूझी का डोपला बहुत हिल्दी होता है खाने में टेस्टी भी होता है भीछज़ जल्दी डाइजिस्ट हो जाता है झाल झाल